फिर से आभी सबीका स्वादाज बात करते हैं पतेंजली शाम्पू क्या प्यों है क्या क्या इसमें मिलाए जाता है क्या ये बालों के लिए सही होगा लगाने के लिए चुनो स्टार्ट तो भाई लोग सब्सक्राइब करना ना बूलिए और बेल आइकोन को दबाना भी ना पूलिए लेटेस वीडियो सबसे पहले आपको मिलेगे और लाइक तो करना नहीं बूलिए तो इस शाम्पू में क्या कि मिले रिटा अबला भिंगर आज ही ना शेका काई नीम तुलसी बोकुची हेल्दी गिलोई बुत कुमारी आमला आमला शरीर के लिए विटामिन खान पर से केमिकल शाम्पू इस्तिति और बिगड़ जाती है पतेजली के शाम्पू में आवल्रा और घ्त कुमारी यूनी आलो वेरा मुझोत होते हैं जिसमें पूरमात्रा विटामिन होते हैं थे शाम्पू गयाँज्टा है ने यदिवक बालों के जोड़ों में पहुचाता और गुपडी को इसको हटाता है दूसरा इसमें जादी डेंडर की समस्या है या आपको ज्यादा डेंडर की समस्या है तो आप भेजजग पतेंजरी शंपू यूच करना चाहिए क्योंकि इसमें कीमिकल कि मिलया जाता है लेकिन क्या कि इसका लंबे एक साल में टीकानी के लिए एक कीमिकल मिलाया जाता है बाइक स्कूद्स नहीं है मैं प्रस्ण लिए जोग ता-वपाल देख सकते हो जादधा पढ़ा हबते में एक बार या दो बार आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इसका सुगंत जो इसकी बास आती है वह यह की बास आती है नहीं कि दुसरे कीमिकल तरह इसकी बास आती है और आपको लगा सिसम में मुईसूस होगा कि भाई ये प्यो है इसका बास होती हल्दी के जैसा आ जाएगा पतंजली सुंदरी पदार्थों में पतंजली शंपू का एक जिशिस पदार्थे है जिसमें ज़्यादा खरित जाने वाले पतंजली शंपू की कीमत बहुत ही कम है अन्य शंपू के अलावा विटामिन सी विटामिन होने के वज़े से हमरे बालों में नैचुरल तरीके से ग्रोथ लाने में मदद करता है पतंजली एंटिडेंटरिफ शंपू तो आप इसको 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 उनलाइन या खरी सकते हैं मुझे इस प्रोडप्त के या किसी भी फतन शिड़ी प्रोडवे और प्रोडव से एंटिछने में मेलते जो में लगाता हूं मुझको छोड़ दिया और पतंजली में लागा रहा हूँ आप इसको दो बार यूज़ कर सकते उसका कुई साइट इफेक्ट तो दो मैने तीन मैने हो चुक है मेरोको देखनों के लिए नहीं मिला तो आप इसको यूज़ किर जे और वी वीडियो कैसा लागा आप कमेंड बॉक्स में झाल